जय हिंद स्टूडेंट्स। जैसा कि आप सभी को पता है कि nielit ने अपना O Level और A level सभी के आप लोगों के एग्जामिनेशंस के लिए डेट शीट अनाउंस कर दी है और पेपर लॉक शुरू हो गए हैं। आप सभी को पहले से पता है कि आप लोगों का ये जो पेपर लॉक है इसकी लास्ट डेट 25 जून है। इसमें कई सारी प्रॉब्लम्स और डाउट हैं जिसको लेकर बच्चे बड़े परेशान हैं। इस video में मैं आपके कई सारे डाउट्स क्लियर करने वाला हूं। सबसे पहली चीज़, आप लोगों में से अगर किसी का प्रोफाइल लॉक नहीं है तो हो सकता है आपको एरर दिखाए, तो आप लोग अपने प्रोफाइल में जाइएगा और यहाँ पर जाकर अपना प्रोफाइल लॉक करिएगा। इस my profile के अंदर ये सारी इंफॉर्मेशन भरकर जब आप यहाँ पे लॉक प्रोफाइल कर देंगे, खासकर नए बच्चे, तभी आप लोगों के पेपर्स लॉक होना शुरू होंगे। नेक्स्ट, जिन बच्चों के पहले से सारे पेपर क्लियर हैं, यानी कि M1 से लेके M4 तक के पुराने सारे पेपर ऑलरेडी क्लियर हैं, उनका सिर्फ प्रैक्टिकल बचा है, उनको सिर्फ ये वाला प्रैक्टिकल लॉक करना है। याद रखिएगा, उनके सारे पेपर क्लियर हैं तो उनको सिर्फ ये वाला प्रैक्टिकल लॉक करना है और कुछ नहीं। लेकिन अगर आप लोगों के पहले से सारे पेपर्स क्लियर नहीं है, एक या दो या चारों बचे हैं, तो उनके लिए नीचे दिए गए रिस्पेक्टिव प्रैक्टिकल्स ही लॉक करने हैं। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि इस कैंडिडेट के ऑलरेडी दो पेपर क्वालिफाई हो गए हैं और अब ये M2R6 और M4R6 23 और 25 को है, तो इस कैंडिडेट को M2R6 ये पेपर तो चेक करना ही होगा और साथ ही साथ सेकंड प्रैक्टिकल चेक करना होगा। M4R6 वाले को फोर्थ प्रैक्टिकल चेक करना होगा। ये दोनों प्रैक्टिकल्स इनको नहीं देने। इसको लेकर बड़ा कंफ्यूजन हो गया है। nielit को करना ये चाहिए था कि जो जो प्रैक्टिकल नहीं देने हैं उनको डिसेबल कर देना चाहिए था, जैसे कि थियरी पेपर्स या ओएमआर पेपर्स में कर दिया गया है। लेकिन बच्चों को कंफ्यूजन है और सबसे ज़्यादा क्वेरीज यही है कि सर हमारे चारों प्रैक्टिकल्स दिखाई दे रहे हैं तो क्या हमें चारों के फिर से प्रैक्टिकल्स देने होंगे? आपको उस पर्टिकुलर पेपर के ही प्रैक्टिकल्स देने हैं। प्रैक्टिकल सेंटर्स अभी नहीं खुल रहे हैं, वेट कर लीजिए, nielit के जल्दी इस पर काम कर रहा है, आपको ये सेंटर्स खुलने लगेंगे। कुछ बच्चों के डैशबोर्ड में पेपर लॉक करने का ऑप्शन ही नहीं आ रहा है। मैं उसके लिए सजेस्ट करूंगा कि आप अपने सिस्टम की कैश एक बार क्लियर कर लीजिए, और या तो फिर आप लोग गूगल क्रोम में हैं तो कंट्रोल शिफ्ट एन दबाइए और इनकॉग्निटो मोड पर आप लोग nielit की साइट को ओपन करिए। कभी-कभार होता है कैश के कारण पुरानी साइट अपडेट नहीं होती है। और यदि आपके दो पेपर्स क्वालिफाई हो गए हैं तो आप लोग हमसे प्रोजेक्ट बनवा सकते हैं। प्रोजेक्ट का लिए बहुत ही सिंपल सा मेथड है। प्रोजेक्ट वाले link पे क्लिक करते ही वो आपसे प्रोजेक्ट के हंड्रेड रुपीज चार्ज करेंगे। ये nielit की प्रोजेक्ट फीस है। अगर आपको प्रोजेक्ट बनाने में दिक्कत है तो मेरे व्हाट्सएप नंबर nine six one six one seven five six nine zero पे कांटेक्ट करिए।
या फिर हमारा एप्लीकेशन ICE ADACEMY डाउनलोड कर लीजिए। इस एप्लीकेशन के स्टोर सेक्शन पे अगर आप जाएंगे तो वहां पर Project नाम से आपको एक कोर्स मिलेगा। ये Project हम लोग O Level के डायरेक्ट या इंस्टीट्यूट दोनों ही कैंडिडेट्स के लिए हम लोग तैयार करके nielit को सेंड करते हैं। आप इसको BUY कर लें और BUY करने के बाद इसकी जो इनवॉइस आएगी वो और अपना nielit का आईडी कार्ड या एडमिट कार्ड मेरे व्हाट्सएप पे सेंड कर दें। Project 10 से 15 दिन में रेगुलर बन के nielit को जाता रहता है और वो आपका जमा भी हो जाएगा, आपको इसका पेन नहीं लेना होगा। और साथ ही साथ अभी बहुत सारी जगह पे कुछ एरर्स भी आ रही हैं, जैसे मेरे सिस्टम पे अगर मैं यहाँ लोकेशन पे क्लिक करता हूँ तो लोकेशन ओपन नहीं होती है। यही प्रॉब्लम्स आप में से भी अगर है तो मुझे कमेंट सेक्शन पे जरूर मैसेज करिए। nielit को मैं लगातार कांटेक्ट पे हूँ और वो जल्द ही इसको लेकर क्वेरी आउट करेंगे। दूसरी चीज, आप लोगों को अगर कोई भी प्रॉब्लम्स आ रही है फॉर्म भरने में तो अभी आप फॉर्म मत भरिए, वेट करिए, अभी टाइम है आपके पास। ये सारी चीजें स्मूथ हो जाने दीजिए और सारे डाउट्स क्लियर हो जाने के बाद ही आप लोग अपना फॉर्म भरिए। आपको जैसा कि पता है पहले से कि आप लोगों के इस बार प्रैक्टिकल्स पहले हैं, आप लोगों के प्रैक्टिकल्स 30 जुलाई से चालू हो जाएंगे। अगर आप लोग M1 या M2 या फिर सभी के एग्जाम्स लॉक कर रहे हैं तो उसका रिस्पेक्टिव प्रैक्टिकल्स आपको देना पड़ेगा। जैसे किसी ने M1 paper lock किया है तो उसका M1 का प्रैक्टिकल होगा, किसी ने पाइथन का पेपर लॉक किया है तो उसका पाइथन का प्रैक्टिकल होगा। प्रैक्टिकल कैसे होगा, किस तरीके का पेपर आएगा, ये सारी जानकारी हमारे, हमारे एप्लीकेशन के स्टोर पे जाइए, उस पेपर का कोड लिख दीजिए, जैसे M1 R5, M3 R5 Python के लिए, M2, M4 जो भी आप लोग वो कोर्स ओपन कर लीजिए और उस कोर्स के अंदर आप जब कंटेंट पे जाएंगे तो यहाँ पर आपको प्रैक्टिकल मिलेगा। आप लोग इसको एज ए फ्री सैंपल में भी देख सकेंगे। जब आप इस प्रैक्टिकल वाले कोर्स को खोलेंगे तो यहाँ पर प्रैक्टिकल के कुछ सैंपल्स भी दिखेंगे। हमने उनके सॉल्यूशंस भी डाल रखे हैं कि आप लोगों को इसे कंप्यूटर पे कैसे वहां पर एग्जामिनेशन हॉल में करके दिखाना होगा। अगर आप इतने प्रैक्टिकल कर लेंगे, 100% मैं श्योरिटी लेता हूं आपका प्रैक्टिकल आराम से पास हो जाएगा। इसी तरीके से हमने सभी पेपर्स के अलग-अलग प्रैक्टिकल्स तैयार कर रखे हैं, आपको प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन में कोई भी दिक्कत नहीं होगी। nielit आपको आईडी कार्ड भी प्रोवाइड करता है। आप इस आईडी कार्ड को क्लिक करके इसे डाउनलोड करके रख लीजिए, ये आगे काम आता है। इस आईडी कार्ड में मेंशन होता है कि आपका रजिस्ट्रेशन कब से कब तक वैलिड है और साथ ही साथ अगर रजिस्ट्रेशन एक्सपायर हो गया है तो आप फर्दर 5 साल के लिए nielit से रिक्वेस्ट करके उसे कंटिन्यू करा सकते हैं। nielit उसके 750 रुपए चार्जेस करता है। और एक चीज और, अब आप लोगों के सभी बच्चे जो पुराने हैं, नए हैं, कोई भी हो, अब आप लोगों के R5 वाले सारे मॉड्यूल्स चेंज होकर R6 में हो गए हैं। यानी कि अब सभी बच्चों को R6 के रूल्स फॉलो करने होंगे, जिसमें हर पेपर का अपना एमसीक्यू टेस्ट और उससे रिस्पेक्टिव प्रैक्टिकल एग्जाम होगा ही होगा। तो आप लोगों इस क्वेश्चन को मत बार-बार पालिए कि हमारा पुराना सिलेबस था तो हमें ये वाला फॉलो करना है या नहीं करना।
जुलाई के बाद जो भी एग्जाम्स होने हैं अब वो अब सब आर सिक्स पैटर्न पे होने हैं, भले ही आपके पुराने कितने भी पेंडिंग हो। बस सिर्फ उन बच्चों का जिनके सारे पेपर्स क्वालिफाई हो गए हैं, सिर्फ प्रैक्टिकल बचा है, उनका पुराने पैटर्न पर प्रैक्टिकल होगा। अगर आपके थ्योरी सब्जेक्ट्स बचे हैं तो आपको आर सिक्स के हिसाब से प्रैक्टिकल देना होगा। कई बच्चों का कहना है कि सर हमारा तो प्रैक्टिकल ऑलरेडी पहले से पास हो चुका था, उससे मतलब नहीं है। अब आपके जितने भी नए पेपर्स होंगे उनका प्रैक्टिकल आपको देना ही होगा। Wish you all the best, keep watching, good bye.